आपका हमारे YouTube channel four G school में आज हम पढ़ने वाले हैं इयत्ता चौथी का मराठी सब्जेक्ट। तो आज हम इसमें देखेंगे फरक ओळखा हा सहावा पाठ आहे, हा आपण याच्यामध्ये अभ्यासणार आहोत। फोटो देख के, चित्र पाहून उसमें के जो फ़र्क है आपको पहचानना अच्छा लगता है ना, तो चलिए हम पहचानेंगे आज। ये आपको दिखाई दे रहा है तस्वीर, पेज नंबर आप कितना निकालेंगे, छः है ना। पेज नंबर छः निकालिए, सबक नंबर छः, फरक ओळखा। दोन चित्रामधील फरक ओळखा। अब आपको पहला या फिर तस्वीर दिखाई दे रही है, है ना, ये आपको इसमें से डिस्टेंस या फ़र्क समझ में लेना है। आइए देखते हैं, यहाँ पे हम थोड़ा सेपरेट कर लिया इसको। चलिए देखिए, वेगळं केलं तर त्याला। आता याच्यामध्ये काय फरक दिसतंय पहा तुम्ही। अभी नीचे डॉग है, कुत्ता है ना, कुत्रा है खाली, उसके सामने बॉल है। इधर दूसरे तस्वीर में बॉल नहीं है। वही तस्वीर में जो बच्चा बैठे वाला है उसके खिसे को जो उसने पैंट पहना है उसको खिसा नहीं है, इसको खिसा है। ये दो फ़र्क मोटे मोटे समझ में आए। अभी जो बच्चा हवे में है, जंप चले गया, तो उसकी जो शूज़ दिखाई दे रहे हैं आपको, देखिए शूज़ गौर से देखिए, एक को लेस है, इधर वाले को, इधर वाले को लेस नहीं है, ये फ़र्क इसमें है, समझ में आ रहा। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों कॉर्नर में झाड़ है, है ना, और इधर की फ़ोटो तस्वीर में झाड़ नहीं है। यस, उसके बाद आप देख सकते हो ये जो बच्चा बैठे वाला है, इसके जो बाही है इसका नीला कलर है, नीचे इधर वाले का आसमानी कलर है, है ना। नीचे जो बच्चा देखा है निळा आकाशी, मराठीत त्यांना म्हणतात। सेम याच्या आता पाहू शकता तुम्ही, आपको दिखाई देगा बच्चे के जो टी शर्ट है, जो उसकी ढेरी है बड़ी सी, उसके पास कौन सा कलर है, नीला या नीला है ना। इधर बच्चे वाले के पास है क्या नीला, नहीं है। समझ में आया। उसके बाद में आपको और क्या फ़र्क दिख रहा है, जो हाथ का कलर देखिए आप, थोड़ा डिफरेंट नज़र आएगा, पैंट का कलर भी थोड़ा डिफरेंट नज़र आएगा, ओके, अलग अलग नज़र आएंगे। ये उसमें फ़र्क समझ में आ रहे हैं मोटे मोटे। ऐसे इस तरह के सात फ़र्क इसमें है आपको जो मेंशन करना है आपके बुक में पेंसिल से, ओके, और अपने टीचर को उसकी एक फ़ोटो भेज देना है। इस तरह से आपका एक कंप्लीट होता है। उसके बाद देखेंगे ये गटात न बसणारी आकृती ओळखा व त्यावर अशी खूण करा, बरोबर वाली, राइट वाली। यस, हमने टिक करे वाला यहाँ पे आप देख सकते हो। अब पहले इसमें देखेंगे आप जो लाइन्स है उससे त्रिकोण बना है, वो चौकोन बना है और ये आगे और एक कोण बना है। यस, तो यहाँ पे जो वर्तुल है, ट्रायंगल्स या फिर सर्कल, ये जिस किस तरह से इसको डायरेक्ट एक लाइन लगती है, पर इसको अलग अलग लाइंस मिला के बनते हैं, इसलिए ये वर जो वर्तुळ आहे ते वेगळं होतं आणि जे त्रिकोण आहे आणि ते चौकोन आहे ते रेषांनी बनतात, त्याच्यामुळे ते वेगळे वेगळे होतात. इसलिए राइट सर्कल अलग है। नीचे वाले सर्कल बना के दिखा रहे चार, उसमें आदमी की तस्वीर बना ली है उस चेहरे की, तो उसमें आपको आंखें देखिए, तीनों के आंखें ऊपर दिखाई देंगी, एक की आंख नीचे है तो वो अलग होती है इसमें, इसलिए हमने उसको ठीक करा। नीचे वाला जो शेप दिखाया है सब बड़ा शेप, फिर उसके सेम अंदर छोटा शेप, बड़ा शेप सेम छोटा शेप, ऐसा ही है। पर इधर जो लास्ट वाला जो है उसमें सेम नहीं है, अलग है, एक ट्रायंगल है एक सर्कल है। यस, समझ में आया आपको? एक वर्तुळ आहे एक त्रिकोण आहे, या दोन फरक याच्यामध्ये फरक याच्यामुळे हे तिघं वेगवेगळे होतात, हे गटात न बसणारे मतलब अलग है। इस तरह से आपको पहचान। गट मतलब जैसा बकरी होता है, बकरी में भेड़ अगर छोड़ दे तो वो पहचान में आती है, उसको गट बोलते हैं। समझ में आया? बैल और भैंस गाय जैसा उनका अलग अलग गट होता है, उसमें कोई चलेगा तो जब भी पहचान में आता है कि वो गाय है वो भैंस है। इस तरह से गट बनाते हैं। इसलिए यहाँ पे आपको अलग अलग चीज़ें पहचानने की आदत आपको लगना, इसलिए ये एक्टिविटी आपको दी वाली है। अब यहाँ पे आपको अक्षर पहचानना है। देखिए किस तरह से अक्षर बनते जाते हैं, आपको दिखाई दिया है। एक गुलाबी कलर की जो फोटोज़ है और पीले कलर में कुछ अक्षर लिखे वाले। आपको गुलाबी कलर के अक्षर देखेंगे पहले, आप देख सकते हो पहले सर्कल है, फिर न एक ऊपर से लाइन खींची है, एक ओळ ओळ घेतली ओढून, त्याच्यानंतर आडवी एक ओळ है ना, उभी रेषा, नंतर वरती एक आडवी रेषा, अशा प्रकारे न तयार झाला है ना। इधर बाद में ग है, ग को फिर और एक उभी रेषा केली, एक आडवी रेषा केला, पूर्ण ग तयार होतो, नंतर त्यालाच जोडलं तर म तयार होतो, त्याच्यानंतर भ तयार होतो। मतलब एक गट के अक्षर है, इससे आप अलग अलग अक्षर लिख सकते हो। यहाँ पे ट है, फिर ट से नीचे जोड़ दिया और एक लाइन तो ड बन सकता है, उसको और एक लाइन जोड़े तो ई बन सकता है, और उसको और एक रफार दे दिए तो बड़ी ई वाली है ना, ये हो सकता है। ये यहाँ पे प है आधा, यहाँ पे पूरा प, फिर प से फ बन सकता है। इस तरह से एक अक्षर से कितने अक्षर बन सकते हैं यहाँ पे बताए गए हैं। उसी तरह से आपको एक्टिविटी दी गई, पहचानो कौन सा अक्षर इस लाइन में नहीं बन सकता, तो आपको पहचानना है। आकारानुसार गटात न बसणारे अक्षर ओळखा, त्या अक्षराखाली रेघ ओढा, ऐसा आपको समझाना है, है ना। फिर प बनता है, प से श बन सकता है, फ भी बन सकता है, पर ल बन सकता है क्या? नहीं, इसलिए वो अलग हो गया। क बन सकता है, क से वो बन सकता है, ब से बन सकता है, ब से वो क बन सकता है, पर र बन सकता है क्या? नहीं, इसलिए वो अलग हो गया। र से श बन सकता है, श से स बन सकता है, पर ज बन सकता क्या? नहीं, इसलिए वो अलग हो गया। इसलिए हमने उसके नीचे अंडरलाइन करें। ट से ठ बन सकता है, ढ बन सकता है, पर न नहीं बन सकता। म से भ बन सकता है, न बन सकता है, पर ई बन सकता है क्या? नहीं, इसलिए वो अलग हुआ है। इस तरह से आपको अलग अक्षर पहचाने हमने गट में नहीं बैठना। इस तरह से तालीम जारी रखिए। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए।